आप सब्सक्राइब कर लिजए बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आजब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूं और आप चाहते हैं ना मैं आपके लारा से वीडियो बनाओ राइट तो लाइक भी करना है गाइस ठीक है चले तो देखते हैं आपके परसन आपको लेकर अभी इसी वह क्या कुछ है जो सोच रहे हैं प्लीज डिवाइन यूनिवर्स एंजिल्स बताएं में रिव्यूर्स को कि उनके परसन अभी उनको लेकर क्या कुछ सोच रहे हैं गाइस अपने परसन के बारे में सोचते रहें you think I'm good looking no matter what okay शाहत आपके परसन बहुत है तो हैं या अट्राक्टिव बहुत जाता थाथ है ठीक है और you are such a kind human being is it so कि आपके person you when I'm with you I can be myself ठीके आपके person कहीं न गई आपके person good looking बहुत है attractive बहुत है दूसरों की मदद करना उनको बहुत पसंद है आपके साथ वो बहुत अच्छा फील करते है the way you run your hands through my hair wow beautiful जैसे आप उनके बाल ठीक करते हो you know and love so that's the things जो उन्हें अभी इसी वक्त याद आ रहे है the way you love me जैसे तुम मुझे प्यार करती हो न या करते हो वैसे शाइब कोई और घर भी नहीं सकता हो और अब उन्हें इस चीज का एसास हो रहा है you accept and respect my limitation जो मुझे पसंद है तुम वो करते हो जो मुझे नहीं पसंद हो वो तुम नहीं करते हो आपने ना अपने person को ठीक है या फिर मैं कहूं कि आप अपने person के लिए बहुत जादा ना change हुए हो right उन्हें जो पसंद था आप करते आपको दूँगी तो please divine universe बताएं कि अभी सिवत उनकी person उनको लिए कर क्या कुछ है जो सोच रहे हैं तो सबसे पहले है no thingness कोई भी आपके बिना नहीं right या तो अब वो energy हो थी नहीं या तो आप या फिर कोई भी नहीं कोई energy है उनकी अभी कुछ कर नहीं पा रहे हैं तो energy है going with flow I also tell you the zodiacs thunderbolt the movement of tower tower का movement या दा रहा है उनको बार बार please divine universe बताएं में reviewers को क्या सोच रहे हैं उनकी person अभी इसे है the energy of lovers is it two card or one one okay and one more दिल की अवाज the inner voice innocence ठीक है तो guys अगर मैं सबसे पहले zodiacs यहाँ पर बताओ तो यहाँ है cancer scorpion Pisces ठीक है बहुत strong है cancer scorpion and Pisces बहुत जादा strong है आपके आपके person के हो सकते हैं यह zodiac science नहीं है तो भी यह reading आपके साथ resonate करेगी पर यह mainly highlighted zodiac science है यानि इन zodiac science के लिए basically यह reading और जादा accurate हो जाती है ठीक है चलिए तो यहाँ पर मुझे सबसे पहले यह चीज़ दिख रहा है कि अगर हम अभी के energy देखे ना आपके person की ठीक है तो वो बिलकुल ना एक ठहराव में है यानि रुके हुए है ठीक है आगे कोई action नहीं ले रहे है कोई सब कुछ भी खेर दिया एक वो situation होते हैं ना कि सब कुछ भी खेर दिया ठीक है लेकिन समेटने का जब number आया ना तो चुपचा पीछे हाथ पे हाथ धरके बैठ गया कि अब तो भाईया जो होना है वो होगा वो कावत है ना अब होत किया जब चुड़िया चुग गई खेत अब पच्चता है होत किया जब चुड़िया चुग गई खेत राइट वो उनकी situation है कि अब आप अलग हो चुके हो जब आपके साथ अलग होना था जब no contact में जाना था जब move on करना था तो आपसे उपर किसी और को choose भी कर लिया आपको धोका भी दे दिया move on भी कर गए आपसे बत्तमीजी से बात भी करी आपको रुलाया भी दर्द भी दिया तकलीव भी दिया और उसका एहसास भी नहीं करा और अब जब number आ रहा है आपसे reunion, reconciliation करने का तो उनकी energy है going with flow क्या energy है उनकी going with flow कि जो होगा देखा जाएगा है ना, वो energy आपके person की अभी right now की है maybe आपके person बहुत good looking है, नहीं तो good looking नहीं तो attractive इतनी है कि काफी लोग है उनके पीछे चाहे it's a boy or a girl, relationship में already हो सकते हैं, उस अपता है married है lovers के energy उटकर आई है, third party situation, extra marital affair के chances already कोई girlfriend, boyfriend है ठीक है और या फिर family जो है वो agree नहीं कर रही है marriage के लिए, tradition, caste के differences की वज़े से ठीक है, तो ये situation तो है आपके relationship में commitment नहीं मिल पा रही है ठीक है, और आपके person जो है ठीक है, बहुत attractive है ठीक है, बहुत attractive है लेकिन एक वो चीज उतना जैसे हुता ना, कि बहुत लोगों के पीछे भागे है वो, आपके person बहुत लोगों के पीछे भागे है यानि अगर ये लड़की मिल गई तो इससे भी बात कर ली, दूसरी लड़की मिल गई उससे भी बात कर ली यह साम लड़के के साथ भी हुगा कि यह लड़का मिल गया तो उससे बात कर ली यह लड़का मिल गया उससे बात कर ली यह चीज करी है उन्होंने लेकिन एक छो ठहराव आता है एक stability जब यह कर रहे थे ना यह energies में जब वो थे तो what I believe कि कि जब इस energy में थे ना तब तक रुकावट रुके नहीं थे कहीं पर भी कोई भी इतने लोगों से बात करी उन्होंने इतने लोगों के ने उन्हों प्रपोस करा लेकिन कोई भी दिल में उनके उता ना entry नहीं ले पाई और आपके साथ ऐसी situation हुई है कि जब आप से उन्होंने बात करी जब आपके साथ उन्होंने emotions share करे तो उनका दिल करा कि मैं इसको commitment दूँ तो उनका दिल करा कि इसके साथ मैं relationship में जाऊं आपके तरफ से उन्हें realize हुआ कि इस person ने मेरी दिल की feelings को जगाया है यही वो person है शायद जिसे universe ने मेरे लिए बनाया है उनको कहीं न कहीं यह feeling ज़रूर आते होगी कि soulmate है लवर्स का काड़ा तो inflame के energy भी नहीं कह रही हूँ कार्मिक energy भी नहीं कह रही हूँ यहां मैं soulmate के energies कह रही हूँ येस आप और आपके person अगर आप इस reading को देख रहे हूँ न तो definitely soulmate हो अगर यहां तक पहुंचे भी हो तो तो आपके लिए उन्हीं ये feeling आई है हम के दल में तब ही तो कहीं नहीं ठहरे शादी भी हो गई तब भी नहीं ठहरे married भी है अगर तब भी नहीं ठहरे लेकिन जब से आपके साथ आए तब ठहरावाया तब वो रुके हैं जाकर कि ठीक है मुझे इस person से ये person चाद इसी person की कमी थी मेरे जिंदगी में इसी के साथ मैं comfortable feel करता हूँ या comfortable feel करती जब मैं दुखी होता हूँ तो मुझे दिल करता है कि मैं इसके पास आऊ तो मुझे थोड़ा अच्छा feel होगा मुझे थोड़ा positive feel होगा ये feelings थी उनकी ठीक है तो अगर मैं उनकी देखू न कि अभी इसी वक्त क्या सोच रहे हैं तो वो यही सोच रहे हैं जैसे आप उनसे प्यार करते हो न शायद इतना प्यार उनसे किसी ने भी नहीं करा आपने उनके लिए क्या कुछ नहीं करा care करी, support करा ये ना दूसरों से जूट बोला, even कई पर family से भी जूट बोल कर आप उनसे मिलने आए है ना तो वो चीज को realize कर रहे हैं कि इतना प्यार, जब से आपने उनने specifically ये gap दिया है, ये tower moment दिया है, उसके बाद से ये feeling उनकी और बढ़ गई है, कि इतना प्यार मुझे कोई और नहीं कर सकता, जतना इसने करा है मुझे, ऐसे बालों में उनके दिल की अवाज यही है, inner voice के नीचे, के ऊपर ही ये card आया है, कि दिल की कही न कहीं अवाज यही है, कि इतना प्यार शायद मुझे कोई और नहीं कर सकता था, thunder board tower moment, बार बार उन्हें अभी भी याद आ रहे हैं, ये tower moment कि मुझे उनकी energy दिख रही न, वो खुद ही को सजा दे रहे हैं, इन गल्तियों की उन्हें ऐसे लग रहा है, कि मैं इसके लायक ही नहीं, खुद ही negative होकर बैठे हूँ क्या शायद मैं इसके लायक ही नहीं है, वो energy है उनकी क्या वो मुझे माफ करेगी भी या नहीं, वो मुझे माफ करेगा भी या नहीं उस energy में, इसलिए बात करने से भी पीछे हटते हैं call मिलाते होंगे message करते होंगे, पर delete कर देते हैं call के button तक पहुँचते ही नहीं right तो ये उनकी कुछ अभी के energy है innocence के energy भी है kindness के energy भी है maybe उन्होंने ये चीज़ realize करते हैं कि एक innocent person को जो उनसे सच्चा प्यार करता तो उन्होंने उसका दिल दुखाया है उसको तकलीफ दी है and that's the energy today okay, so अगर आपके साथ resonate करी तो definitely like करे, share करे and मुझे comments में बताएं, this is all for today, thank you bye, take care